तो पांस जो जो सेलंडर हुआ है, उसका परेष कॉनफरेंस कुछ होना चाहिए, पॉस्स मारब रिपोर्ट आगिया है, उसका भी होना चाहिए, वो कह रहे हैं कि पॉस्स मारब रिपोर्ट हक में है चालीस दिन हो गए इसला भरोगे लिया पुरा सोल से क्लाहेत बहुत अफसोस की बात है कि आज 40 दिन हो जो एसाइट टीम गठित किया गया था उस एसाइट टीम ने अब तक खुलासा भी नहीं किया कि पोस्मारा या कैसे क्या हुआ ना केस क्या हुआ कौन आरोपी है क्या है अब तक नहीं एक कर पाया मजबूरन आज हम लोग को एक दिन सानसद है उनसे मेरी मांग है कि मीनाज और सहखिलवाई के कातिल को जलसे जल सजा मिले और जो एक आरोपी वी बताय जा रहा है कि वह अभी राश्पति के नाम से एक स्भाइब अगर हम लोग यहां का धर्ण में बैठ है तो हम लोग बात नहीं सुना जाता है तो हम लोग-गर वहां तक भी नहीं सुनाया जाये तो हम लोग मुखमंसरी का करेंगे विधान सभा का घराओ करेंगे मुख मंत्री माने स्री तेजी सुर्य आदप का घराओ करेंगे मेरा नाम मुहम्मद निहाल प्रवेच परमुख बहादुर गंज तो कुछ आसवासन नहीं मिला किसी के तरफ से कहीं से भी कुछ आसवासन नहीं मिला क्या मांग कर रही है आप 40 दिन हो गया है चालिज दिन हो गया है मेन आर वीप को ग्रिफतार होना चाहिए और वो पांच जो सलंडर हुआ है उसका परेस स्थ के कुछ ना चाहिए नहीं होगा है उसका भी होना चाहिए वो कह रहे हैं कि पॉस्मार में प्रे vel­ फट हक-में हैं अगर तो कुछ कारवाई क्यों नहीं हुश है यतार मिलन के हमें हुज है एक नहीं ही हुट में हुआ है परशासाथ नहीं दे रहे हैं मेरे मामले को द्रबाना साथ है जब मैं साथ के लिए आगे बैठी हूं परोटेस्ट कर रही हूं यहां पर कोई नेता कहीं से नहीं आए और परशासन भी नहीं आया कुछ नहीं बो रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि सब कोई मिलके मेरा मेटर इस मेटर को दबाना चाहते हैं क्या नाम है मेडम आपर शाद मासमी मर्हु मिनहस की वाइफ हमको दिया गया है हम आगे अगरतर करवाई के लिए डियम सर को भेज़ेंगे